प्रधान मंत्री जी ने ट्विट किया है कहा है सत्मेव जयते मैं भी कहता हूं प्रधान मंत्री जी आपसे भारी पैचारिक मतभेध है लेकिन सत्यमेब जायते चुकि आपका नहीं इस देश का है इस संभीधान का है मैं भी कहता हूं सत्यमेब और सत्य की जय होगी और इस लडाई में वो तमाम लोग जो सामिर हैं उनको एक बात बस कहते हुए अपना अनुवा आपसे सेर करूँगा बस वो एक बात यह है कि यह मत समझेगा कि कुछ स्टूडेंट के उपर एक पालिटिकल टूल की तरह सेरिसन का इस्तेमाल किया गया है इसको ऐसे समझेगा कि मैं यह बात अक्सर बोला हूँ अपने भासनों में हम लोग गाउं से आते हैं मेरे परिवार से भी साथ आप लोग मुखाते हो चुके हैं तो हमारे हार रेल पर इस्टेशन पर जिसको टीसन कहा जाता है वहाँ पर जादू का खेल होता है जादूगर दिखाएगा जादू बेचेगा अंगुठी मन पसंद अंगुठी और जिसकी जो इच्छा है वो अंगुठी पूर्ण कर देगी ऐसा जादूगर कहता है इस देश के भी कुछ नीती मिर्माता है वो कहते हैं काला धन आएगा हर हर मोदी मांगाई कम होगी बहुत होगई साही समद सही है अब की बार ले आईए सबका साथ सबका विकास वो सारे जुमले आज लोगों के जहन में है हलाकि हम भारतिया लोग भूलते जल्दी है लेकि इस बार का तमासा इतना बड़ा है कि भूल नहीं पा रहे है कोशिस यह है कि उन जुमलों को भूला दिया जाए और ये जुमले वाज कर रहे है और उसको कैसे भूलाया जाए तो ऐसा करो इस देश के तमाम जो रिसर्च फेलो हैं उनका फेलोशिप बंद कर दो लोग क्या करने लगेंगे कहेंगे फेलोशिप दे दीजिए फेलोशिप दे दीजिए फिर कहेंगे का अच्छा ठीक है जो पाँच हजार और आथ हजार देता था वही कॉंटिनू रहेगा मतलब बढ़ाने का मामला गया बोलेगा कौन जेन्डियू जेन्डियू सरकार है उस जन्डियू सरकार के खिना आप बोलेगे तो उनका साइबर सेल क्या करेगा वो डॉक्टर्ट बीडियो बेजेगा वो आपको कालिया बेजेगा और वो गिलेगा कि आपके दस्ट्वीन में कितना कॉंडोम है मानिया पधान मंतरी जी का आधर नहीं है बोलना परेगा ना इसको डॉक्टर्ड करके फिटे एक्सेटिशन लगा दिला जाए तो मानिया पधान मंतरी जी कह रहे थे स्टालीन और खुश्चेव की बात कर रहे थे मेरी इक्षा हुई कि मैं टीवी में घुश जाओं और उनका सूट पकर कर कहूं मौदी जी थोड़ी हिटलर की भी बात कर देए अच्छा छोड़ दीजे हिटलर की छोड़ दीजे हिटलर की फूर सोलने की बात कर दीजे जिसकी काली टोपी लगाते हैं जिससे आपके गुडू जी गोलवलकर साहन मिलने गये थे और भारतियता की पड़िवासा जर्मन से सीखने का उपदेश दिया था तो हिटलर की बात, खुरुशेव की बात, पढ़ान मंत्री जी की बात उसी वक्त योजना की बात हो रहे थी मन की बात करते हैं सुनते में तीन-चार कॉंस्टेबल जेल में मुझे पुछे की सचमे नारे लगाये हो हम बोले सचमे लगाये हैं फिर जाके लगाओगे बोले एकदम लगाएंगे हम बोले फर्क कर पाते हैं कि रेशनलिटी खतम हो गई भाई साहब अभी दो साल ही सरकार को आये हुआ है तीन साल और जेलना है इतनी जल्दी अधियस अपनी रेशनलिटी ल्यूज नहीं कर सकता है तो कि सच के 69 परसंट नोगों ने उस महन सिक्टा के खिलाफ वोट दिया है इस बात को दमप्रसी में लागाएं क्लेवा लिकतिश पतिशक वे और उसमें से भी कुछ आपके जुमलवाजी में फस गये कुछ को तो आपने हर-हर कहके ठक लिया आज कल अरहर से परिसान है अधालक तै करेगा अधालक तै करेगा कि क्या देश ध्रो है और क्या देश भक्ती है यह तै मैडम असमिर्थी रानी नहीं तै करेगी तोगी हम उनका बादस्या नहीं है यह माइचाइल्ड माइचाइल्ड यह कह करके बड़ा सौफ्टी जो है हम लोगों को टार्गेट कर रही है एक बाद में कह देता हूं और मेरी जो महिला साथी है वो अधर्वाइज नाल है मैंने पहली बार असमिर्थी रानी जी के अभिने कौसल को देखा पार्या मेंट में क्या पर्फर्मेंस था मैं थोड़ी पर के लिए भूल गया मैं क्या देख रहा हूं यह लोगसवाद चैनल है लोगसवाद टीवी है यह स्टार पलस है जो आप नहीं सोचती है तो यह सेडिसन वेडिसन का तमाशा बंद कीजिए, हमारा फोलोसित हमको दे दीजिए, और रोहित की हत्या जो हुई है, उसकी नहितिक जिन्मेवारी ले लिजिए, तो नहितिकता की बहुत बात करते हैं, तो नहितिक जिन्मेवारी ले करके, जो आपको उचित लगे, आप स आप करती जिए, मारे भाजी हम फिल्वी करेंगे